क्लास एर्थ आज मैं आपको कराने वाली हूँ चेप्टर फाइव प्ले थिंग्स के कोश्यन आंसर सेंड एक्सरसाइज वर्क स्टार्ट करते हैं इसके कोश्यन आंसर इसकी मैं पोएम की वीडियो में आपको पहले डाल चुकी हूँ उसको आप अच्छे से रीड कर लीजेगा और पोएम अपनी कॉपी में कंप्लेट कर लीजेगा कोश्यन नमबर वन है वेर वोज दचाइल्ड सिटिंग की जो बच्चा है वो कहां पर बैठा था तो इसका अंसर होगा the child was sitting outside in the dust तो बच्चा कहां पर बैठा है डस्ट जो है धूल में धूल में वो बैठा है what is the child playing with जो बच्चा है वो किसके साथ खेल रहा है the child was playing with a broken twing broken मतलब जो टूटी होई टहनी है उसके साथ वो बच्चा खेल रहा था which activities was the poet busy in कौन सी गतीवी दियों को ये activities को करने में जो poet है वो busy था तो इसका अंसर हो जाएगा the poet was busy in adding up figures while doing his accounts वो किसको अपने जो accounts का कारे करने में उनको add करने में figures को जोडने में उनको busy है what has the poet forgotten forgotten मतलब जो poet है जो इसमें कवी है वो क्या चीज भूल चुका था जो पहले वो खेलता था पहले वो भी तो वो उस कला को अब भूल गया है और play of sticks and mud pies जो लकडियों और मिट्टी के जो धेले हैं उनमें जो बनाने में वो तल्लीन जहता था जिसे तो वो उस कला को अब क्या कर गया है मडपाई और स्टिक्स प्ले स्टिक्स को करने में वो भूल गया है उनको उनके साथ खेलना जो पॉइट है उसे मतलब क्रॉस करने में क्या संगर्ष पॉइट किस चीज के लिए स्ट्रगल कर रहा है तो पॉइट है वो इच्छाओं रूपी समुंद्र को क्रॉस करने के लिए स्ट्रगल कर रहा है इन हिस वीक कैनाई जो उनकी जो शक्ती है जो उसकी तीवर इच्छाओं रूपी समुंद्र है उसको स्ट्रगल क्रॉस करने के लिए स्ट्रगल कर रहा है next आते हैं what do you understand by the phrase the sea of desire आपने जो यह फ्रेज है sea of desire इच्छाओं का समुंद्र इससे आप क्या समझते हैं grown-up man जो पृति एक grown-up man है seeks many desires उसके अंदर बहुत सारी च्छाओं होती है and keeps roaming on his weak boat और जो वो कर रहा है वो रोम जिस पर बैठा है वो कहती है उसकी boat जो है weak है trying to fulfill all the desires that are never ending see और जो उसकी desires है वो क्या कर रहा है trying to fulfill उसकी desires को पूरी करने की कोशिश कर रहा है कि इस पर एक weak boat पर बैठ कर तो all the desires that are never ending see और जो desires है वो कभी न खतम होने वारे समुंद्र के समान है that are never ending जो कभी भी खतम नहीं होगा ऐसा समुंद्र है जो हमारी designer वो कभी खतम नहीं होती और बढ़ती जाती है एक चीज पूरी होती तो हमें लगता है अभी यह होनी चाहिए अभी होनी चाहिए next is write two rhyming words for the words given below next है इसके जो dust है word इसके दो rhyming word हमें लिखने है तो dust का हो जाएगा एक तो rust और इसका एक हो जाएगा हमारा must और एक हो जाएगा हमारा यह drink और सीक कमीक और स्लीक तो यह आप अपने को नोट्बुक में दो दो इसनके राइमिंग में लिख लीजिएगा hockey is a sport which is played with a stick and a ball hockey play है जो कि किसके दोरा ball or stick के दोरा खेले जाता है given below are the some games right what they are played with you किसके साथ खेले जाते हैं तो आपको यह लिखने है ठीक है hockey तो यह तो यह तो है इसका अंसर यह stick with a and a ball in next cricket किसके साथ cricket ball and a bat skating roller skates के साथ badminton and badminton racket और एक shuttlecock और football एक football के साथ ठीक है तो यह आपको यह वाला वर्क आपको अपनी नोट बुक में यहां तक complete करना है आई होप आपको समझा गया होगा यह चप्टर अगर कोई भी क्वैरी है तो आप मुझे comment box में comment कर सकते हैं